पर्यावरण कार्यकर्ता sonam wangchuk ने केंद्र सरकार पर उनके आंदोलन को अनदेखा करने का आरोप लगाया है। वांगचुक ने शुक्रवार चार अक्टूबर को जंतर मंतर पर बैठने की अनुमति मांगी थी। उन्हें और उनके लद्दाख के एक सौ पचास लोगों को पिछले सप्ताह दिल्ली के सिंघू बॉर्डर से हिरासत में लिया गया था। इसके बाद राजघाट स्थित महात्मा गांधी के स्मारक ले जाया गया और बाद में उन्हें रिहा कर दिया गया। इसके बाद वो अब लद्दाख भवन के सामने अनशन पर बैठे हैं। sonam wangchuk ने कहा कि जो राजघाट पर हमसे वादे किए गए थे उसे पूरा नहीं किया गया। हमें विश्वास दिलाया गया था कि देश के शीर्ष नेताओं से मुलाकात होगी, लेकिन इस विश्वास के बावजूद हमें किसी नेता से मिलने का समय नहीं दिया गया। दिल्ली के कमिश्नर ने कहा था कि पूरी दिल्ली में धारा एक सौ तिरसठ लगी है। जब हमने राजघाट पर अनशन तोड़ा तब हमने हर जगह अनशन करने के लिए जगह मांगी, लेकिन हमें जगह नहीं दी गई। इसीलिए हमें लद्दाख भवन में अनशन करने की अनुमति दी जाएगी। हमें उम्मीद है कि हमारे देश के शीर्ष नेता हमें समय देंगे। sonam wangchuk ने कहा कि हम एक ऐसी जगह की तलाश कर रहे थे जहां हम अपनी शांतिपूर्ण भूख हड़ताल कर सकें, लेकिन हमें वो जगह नहीं दी गई। इसीलिए हमारे पास लद्दाख भवन से भूख हड़ताल शुरू करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था, जहां हम वस्तुतः हिरासत में हैं। हमारी हमेशा से यही अपील रही है कि तीस से बत्तीस दिनों तक पैदल चलने के बाद हम यहाँ आए हैं और राजधानी में अपने देश के कुछ शीर्ष नेताओं से मिलकर अपनी शिकायतें साझा करना चाहते हैं। मैं किसी से समर्थन नहीं मांग रहा हूं। हम उन लोगों का स्वागत करते हैं जो समझते हैं कि भारत में क्या हो रहा है, लद्दाख के साथ क्या हो रहा है और हमारे अधिकार क्या हैं।
ये कहना चाहता हूँ कि हमने जब राजघाट पर अनशन तोड़ा उसके बाद से अभी तक हर जगह अनशन बहुत शांतिपूर्ण करने के लिए जगह मांगी, मगर हमें कोई जगह नहीं दी गई। तो इसलिए हम मजबूरन ये अनशन यहीं लद्दाख भवन से करने पे मजबूर हैं। आज से हम अनशन पे रहेंगे अनिश्चित काल के लिए और आ, हमें उम्मीद है कि लद्दाख का भवन है तो लद्दाख के भवन में लद्दाख के लोगों को शांतिपूर्ण ढंग से अपनी फरियाद सुनाने का, अपने आ, जो वचन वादे हैं या उन्हें याद दिलाने का और जो वार्तालाप लद्दाख के नेताओं के साथ हो रही हैं उनको दोबारा करने की हम आग्रह कर सकते हैं। हमें उम्मीद ये भी है अभी भी कि हमें हमारे देश के शीर्ष नेता ज़रूर समय देंगे और हम उनसे मुलाकात भी कर पाएंगे, मगर तब तक हम अनशन पर रहेंगे। और क्योंकि हमें और कोई जगह इस पूरे दिल्ली में नहीं बताया गया तो हम चाहते हैं कि इस पर भी चर्चा हो देश में कि हमारी राजधानी में, भारत जो कि दुनिया की सबसे बड़ी लोकतंत्र है, उसकी राजधानी में कोई ऐसा जगह क्यों नहीं है जहां पर लोग बैठकर अपनी व्यथा सुना सकें, क्योंकि जंतर मंतर जिसका हमने आग्रह किया उसे नकार दिया गया, रिजेक्ट किया गया, और फिर और कोई जगह है नहीं कहते हैं। पूरे नई दिल्ली डिस्ट्रिक्ट में दफ़ा एक सौ तिरसठ, एक सौ चौतालीस जो था वो नाफिज किया गया है कहते हैं। तो ऐसे में हम हमारे पास कोई जगह नहीं है, हम बहुत दूर से आए हैं, पहाड़ों से आए हैं, दिल्ली को नहीं समझते हैं, तो हम जहाँ हैं वहीं पर शुरू कर रहे हैं अनशन अभी से, आज से। ये आप लोगों को बताना चाहता।